Dear students, welcome to Edu Hub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। परीक्षा होना तो तय है, लेकिन परीक्षा किस तरीके से कराई जाए उसके बारे में अपडेट है। पहले होगी बारहवीं की परीक्षा और बाद में कराई जाएगी दसवीं बोर्ड की परीक्षाएं। ये शिक्षक संघ का कहना है दोस्तों। ये सरकार से और शिक्षा मंत्री से रिक्वेस्ट की जा रही है कि पहले बारहवीं की परीक्षाएं हो और उसके बाद जो हो दसवीं की परीक्षाएं। परीक्षा से पहले परीक्षा से पहले विद्यार्थी और वीक्षकों का टीकाकरण होना भी जरूरी है, जिससे थोड़ी सेफ्टी हो सके, छात्रों के भविष्य को हम सुरक्षित कर सके। दोस्तों, छात्रों के भविष्य एवं उनकी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखते हुए बोर्ड परीक्षाओं की व्यवस्थाएं जो है करनी चाहिए। राजस्थान शिक्षक संघ ने शिक्षा मंत्री, राजस्थान सरकार, प्रमुख शासन सचिव स्कूली शिक्षा, निदेशक माध्यमिक शिक्षा तथा सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर को पत्र लिखकर भेजा गया है। जिला अध्यक्ष गमीर चंद पाटीदार ने बताया कि संगठन में अपने पत्र में बोर्ड परीक्षाओं को प्रारंभ करने लेकर चल रहे मंथन के संगठन के मत सुझाव को प्रेषित किया है। दोस्तों, एक सुझाव भेजा है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को, शिक्षा मंत्री को, राजस्थान सरकार को कि जो एग्ज़ाम है उससे पहले किस तरह की तैयारी करनी चाहिए। बारहवीं के बालकों की संख्या अधिक है, जिन विषयों के बालक की संख्या कम है उनकी परीक्षाएं पहले शुरू कर देनी चाहिए। ये भी कहा गया है कि पहले ट्वेल्थ का एग्ज़ाम हो और ट्वेल्थ में जहाँ पे बालकों की संख्या अधिक है, जिन विषयों में जो बालकों की संख्या कम है, दो होंगे, तो जो कम है उनकी पहले शुरू करवा देनी चाहिए, जिससे क्या होगा, थोड़ा जो है कोविड की गाइडलाइन की पालना भी होगी और जो है टीकाकरण भी होता रहेगा साथ-साथ, तो कोविड को फैलने का थोड़ा कम डर रहेगा। ठीक है, उसके बाद परीक्षा जो है बच्चों की उनके स्कूल में ही होनी चाहिए, ये भी कहा है। संगठन के जिला संगठन मंत्री अनिल पांड्या ने कहा है कि राज्य के समस्त विद्यालयों को बोर्ड परीक्षा केंद्र बनाया जाए। जहां पे विद्यालय है, जो उनका स्कूल है, उन्हीं को जो है बोर्ड केंद्र बना दिया जाए। बोर्ड परीक्षा विद्यार्थी के अपने ही विद्यालय में होनी चाहिए, जिससे बालकों को अनावश्यक रूप से दूर जाने की व्यवस्था ना हो। साथ ही परीक्षा केंद्रों पर कोविड नाइन्टीन के सुरक्षा के सभी नियमों की पालना की जानी चाहिए। प्रश्न पत्र एक से डेढ़ घंटे के समय का ही हो, परीक्षा में बड़े प्रश्नों की संख्या भी कम की जाए। तो दोस्तों, शिक्षक संघ ने क्या-क्या रिक्वेस्ट की है। पहले तो कहा है कि बारहवीं की परीक्षा पहले हो, दसवीं की परीक्षा बाद में हो, विद्यार्थी और वीक्षकों का टीकाकरण हो जाना चाहिए। उसके बाद कहा है परीक्षा जो है बच्चों के स्कूल में हो, जिससे डिस्टेंस ना हो और जो है कोविड 19 के नियमों की पालना की जानी चाहिए। दूसरा कहा है कि एक से डेढ़ घंटे का ही एग्ज़ाम हो और बड़े क्वेश्चनों को अवॉइड किया जाना चाहिए। पेपर का लेवल भी थोड़ा कम होना चाहिए क्योंकि पूरे साल जो है अच्छे से पढ़ाई नहीं हो पाई है, तो इसलिए थोड़ा पेपर का लेवल भी कम कर दीजिए। तो ये सब चीज़ें जो है बताई गई है दोस्तों, शिक्षक संघ के द्वारा पत्र भेजा गया है। हो सकता है जल्दी ही इन सब चीज़ों पे मोहर लग जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो जैसे ही कोई और अपडेट आता है मैं आपको इस चैनल के माध्यम से शेयर करूंगा। Thank you friend, have a nice day, bye bye.